हे गाइस नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, राधे राधे, जय गुरु जी welcome back to my channel. तो अभी बज रहे थे सुबह के साढ़े सात और मैं बिस्तर कर रही थी तय मतलब कि सो के उठी थी, उसके बाद मतलब कि जो कंबल वगैरह ओढ़ते हैं ना तो वही तय कर रही थी। तो मम्मी नहाने गई हुई थी और मैं अपना बिस्तर वगैरह तय करती, मम्मी आ जाएँगी जब तक मैं झाड़ू पोछा कर लेती हूँ। तो इसलिए मैं फिर अपना बिस्तर वगैरह तय कर रही थी और कपड़े भी रखे हुए थे तय करने के लिए तो मैंने सोचा उसको बाद में तय कर दूँगी। मतलब कि अब सुबह सुबह का टाइम है, वैसे घर का सारा काम, वैसे काम कर लेती हूँ, उसके बाद कपड़े वगैरह तो आराम से तय होते रहेंगे तो इसी वजह से तो ये मैं बिस्तर वगैरह हमारा कुर्सी पे रखे देते हैं मतलब कंबल वगैरह तो वही थे तो मैं वही कुर्सी पे रख रही थी। और मेरी कुछ दिनों से थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, आपको आवाज़ भी मेरी थोड़ी सी चेंज लग रही होगी, इसलिए मैं ब्लॉगिंग नहीं कर रही थी। तो ये मतलब कि फिर मेरा मतलब कि झाड़ू वाड़ू, झाड़ू लगा रही थी मैं, मम्मी नहाने गई हुई थी तो कूड़ा वगैरह था मतलब इतना नहीं होता, माल वाल लाती है मम्मी तो ज़्यादा हो जाता है, वरना मिट्टी वगैरह होती है थोड़ी बहुत वो भी तो वही मम्मी माल वाल ले आती है तो उसी का कूड़ा हो, होता है और वैसे ज़्यादा कुछ नहीं होता है घर में कूड़ा, क्योंकि दोनों टाइम झाड़ू लगती है तो इतना कूड़ा नहीं निकलता है घर में। हाँ बस बच्चे हैं, चीज़ वीज़ खाते हैं तो उसी के रैपर वगैरह होते हैं। तो उसके बाद फिर झाड़ू लगाने के बाद मैंने पोछा भी लगा लिया था। मम्मी अभी तक नहा कर नहीं आई थी, जब तक तो मैंने कर लिया था अपना काम। मम्मी थोड़ा देर लगाती है और बर्तन मैं रात को धो लेती तो इसलिए सुबह इतने बर्तन नहीं थे, दो तीन बर्तन होते हैं बस खाने के, एक दो दो प्लेटें मुश्किल से होती हैं, दो प्लेट कटोरी तो बस वही थे। तो बर्तन धोने के बाद मैं पोछा लगा रही थी, बर्तन की मैं डालती नहीं हूँ क्योंकि सुबह सुबह का टाइम होता है, थोड़ा सा लगता है। फिर कैमरा ऑफ़ करना था, उसके बाद कैमरा ऑफ़ करना था मैं वहाँ आई तो उसके बाद फिर ये मैंने जीने धोए थे। तो मैं जीने मतलब मैंने जीना धो, धो पानी वानी डाल लिया था, बस थोड़ा सा झाड़ू से उसको कूड़ा वगैरह होता है ना वो हट जाता है, फिर मैं उसको पोछे से सुखा दूँगी, वरना गीला गीला होता है ना तो पैर बन जाते हैं, अच्छा नहीं लगता है इसी वजह से। तो मैं झाड़ू से उसको भाभी थी कुछ बोल रही थी वो, मैं उन्हीं से ही बात कर रही थी। तो दिख रहा होगा आपको मेरी हालत काम वाली बाई की तरह लग रही होगी। <laughs> लग रही है, लग रही होंगी क्या, लग ही रही हूँ काम वाली बाई। तो इसीलिए झाड़ू वगैरह लगा ली थी, उसके बाद फिर मैं जीने पे पोछा मारूँगी क्योंकि जीना अच्छे से सूख जाएगा, नहीं तो अब ठंडियाँ हैं ना, गर्मी में तो थोड़ा लगता है कि हाँ झाड़ू मार देती हूँ कोई बात नहीं सूख जाएगा, बट ठंडियों में जल्दी से सूखता नहीं है, इस वजह से मैं पोछा भी लगाऊँगी। और जीने पे पानी भर जाता है इसी वजह से बाल्टी ली थी, वैसे गीला करके नहीं लगा रही थी पोछा, बस हाँ जीने में जो पानी था ना वो निचोड़ना था तो कहाँ डालूँगी, इसी वजह से मैंने पोछे वाली बाल्टी ही ले रखी थी। तो इसीलिए खाली है बाल्टी, बस जीनों में से जो पानी है ना वही निचोड़ रही हूँ मैं। तो लगभग मेरा पोछा भी लग चुका था।
तो वही मतलब कि थोड़ा जीने मैंने इसके बाद मैं नहाने चली जाऊँगी पोछा लगाने के बाद।
तो हे गाइस मैंने अभी कन्हैया को नाश्ता दे दिया है और मैंने पूजा वगैरह कर ली थी, कन्हैया को नाश्ता दे दिया, अब मैं अपनी चाय गर्म कर रही हूँ। तो ये मेरी चाय गर्म हो गई है और उसके बाद मैं आज बनाने वाली कर लेते हैं, फिर मिलते हैं थोड़ी देर में। मैंने कन्हैया को नाश्ता दे दिया है, मैं दिखा देती हूँ, पूजा भी कर लिया मैंने। तो गुरुजी और कन्हैया को मैंने नाश्ता दे दिया और मैं नहा के आई हूँ। अभी मैंने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया, इसलिए ड्राई ड्राई मतलब थोड़ा सा एकदम वाइट वाइट चेहरा लग रहा है ना। तो देखो अभी दिखेगा, है ना? थोड़ा सा मतलब सूखा सूखा सा ड्राई ड्राई सा है। अभी मैं लगाती हूँ उस पर फ्रूट क्रीम, फिर उसके बाद मैं नाश्ता करूँगी। मिलते हैं थोड़ी देर में, तब तक के लिए ठीक है, बाय बाय।
तो मेरा ये एक दो दिन का मिक्स व्लॉग है। सॉरी हाँ हमेशा मेरे ज़्यादातर मेरे वैसे ही आते हैं मिक्स व्लॉग। क्या करूँ? क्योंकि समझ ही नहीं आता क्या ब्लॉगिंग करूँ, रोज़ का ही होता है घर का काम भी, आप भी देख देख के बोर हो जाते हो इस वजह से। तो इसलिए समझ ही नहीं आता और तबीयत भी ठीक नहीं थी कुछ मेरी। तो मैं बना रही थी आलू के पराठे गर्मा गर्म मम्मी का मन था आलू के पराठे खाने का तो मैं वही बना रही थी। तभी मैंने सोचा कि मैं ब्लॉगिंग कर लेती हूँ, तभी मैं बेलने के लिए इसलिए मैंने ट्राईपोर्ट में नहीं लगाया था फ़ोन, हाथ से ही पकड़ा हुआ था। तो ये अभी मैंने इसको ना डब्बे से टेका हुआ है फ़ोन को इसी वजह से। तो और meri awaaz थोड़ी सी चेंज लग रही हो ना तो सो प्लीज़ माइंड मत करना। मेरी मतलब कि अभी ज़ुकाम, खांसी वगैरह हो गया है, इसी वजह से थोड़ी सी तबीयत ढीली है। तो इसलिए आवाज़ भी थोड़ी चेंज लग रही होगी। तो ये आलू के पराठे बना रही थी मैं। तो मम्मी कहती है आलू थोड़े ज़्यादा होने चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा आलू भर भर के <laughs> ज़्यादा ज़्यादा भर भर के आलू के पराठे बनाती थोड़े बहुत मेरे फट भी रहे थे आलू के पराठे। पहली बात तो मुझे आलू के पराठे बनाने नहीं आते हैं तो अब जाके मैं सीखी भी हूँ तो उसमें भी अब यही है कि थोड़ा धीरे धीरे ही हो पाएगा। तो बस अब ये ना मैं पहले मैंने कभी नहीं बनाए आलू के पराठे, अब थोड़ा बनाने लगी हूँ, नहीं तो मैंने कभी आलू के पराठे नहीं बनाए, मम्मी बनाती थी, मम्मी बेलती थी, मैं सेक देती थी, बट अब मम्मी नहीं होती सुबह के टाइम तो मुझे अकेले ही करना होता है, इस वजह से मैं कोशिश करने लगी हूँ कि मैं चीज़ों को बनाना सीखूँ मम्मी के बिना, नहीं तो मम्मी हमेशा साथ नहीं होंगी मेरे। वैसे तो हमेशा वैसे वो, वैसे चीज़ों के लिए वो मतलब कि त्यौहार वगैरह होता है तो वो बनवा देती हैं, बट जब रात होती है ना फिर मेरे को मन भी नहीं करता, रात भी हो जाती है और फिर अब ठंड का टाइम है तो वैसे भी रात को ऐसे ही लगता है कि जल्दी काम ख़त्म हो रज़ाई में घुस जाएँ। तो इसी वजह से मैंने फिर मम्मी भी थक जाती हैं तो इसी वजह से मैं खुद ही अब पराठे बनाने लगी हूँ, नहीं तो मैं नहीं बनाती थी पराठे, मैं बहुत कम बनाती थी इसी वजह से क्योंकि मुझे नहीं आते थे। फिर खाना बनाने के बाद मैं नीचे चली गई थी धूप में, तो धूप में चली गई थी, धूप में बैठी हुई थी, ये तोता है, मैं इसको ना परेशान कर रही थी मतलब ये थोड़ा ना डेंजरस है। का मतलब कि इसके इसके पिंजरे में हाथ वाथ रखो ना तो काटता है ये। तो मैं भी वही कर रही थी, उंगलियाँ रख रही थी, ये देखो मैं उंगलियाँ रख रही थी, वहीं वहीं ये मूवमेंट कर रहा था काटने का, देखो ये कर रहा है ना, मैं ऐसे हाथ रख रही थी ना, वही कर रहा था। तो ये देखो है ना तो ये बहुत कटकना है, बहुत डेंजर है मतलब कि इसके पास किसी बच्चे को नहीं छोड़ सकते। बच्चे ने हाथ रख दिया ना तो ये बहुत तेज़ काटेगा और तोते की चोंच है ना बहुत पैनी होती है, इसी वजह से थोड़ा डर लगता है। तो मुझे भी डर सा लग रहा था, फिर मैंने कहा अब नहीं कर रही, पता चला सच में काट लिया तो। उसके बाद मम्मी माल लाई थी एक बजे के बाद फिर तो ये मैंने एक ड्रेस ऑर्डर की थी, अच्छी लग रही थी तो वही मैं खोल रही थी, मैं लेकर आई थी, मैं वही खोल रही थी, मैंने कहा देखते हैं कैसी लग रही है। तो ये इसकी बेल्ट है, इसके साथ जो आई थी तो ये बेल्ट है, देख सकते हो आप। तो वही दिखा रही थी, ये बेल्ट है और ये ड्रेस है, ये निकालती हूँ मैं भी पॉलीथीन में से। तो ये मैंने ऑर्डर की थी, ये मुझे ये मुझे मिली थी शायद दो सौ तीस रुपये की थी या दो सौ मतलब ढाई सौ के आसपास की थी, तो इसीलिए मैंने मंगा लिया। मैं सिर्फ वैसे बेल्ट, मेरे को बेल्ट चाहिए थी बस, खाली ड्रेस तो नहीं चाहिए थी, खाली बेल्ट चाहिए थी। बट मैंने बेल्ट ही देखी थी ना तो वो डेढ़ सौ की दिखा रहा था, खाली बेल्ट बेल्ट। इस वजह से मैंने सोचा जब ड्रेस आ रही है तो फिर मैं बेल्ट लेके क्या करूँगी, बेल्ट के साथ साथ ड्रेस भी आ जाएगी। तो इसलिए फिर मैंने ड्रेस और बेल्ट दोनों ही एक साथ, मतलब इसी में ही थी, तो मैंने यही ऑर्डर कर दी दो सौ रुपये में, मतलब दो सौ ढाई सौ रुपये मान के चलो, ढाई सौ रुपये में क्या बुरा है, तो इसी वजह से मैंने मंगा ली। आप सभी को आज मेरी ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना।
तो उस दिन कुछ ज़्यादा खास नहीं किया था, बस खाना खाना मैंने आलू आलू मटर बनाए थे और रोटी बनाई थी, बस वही बनाया था। उसके बाद वही खा पी के सो गए थे। फिर पूरा दिन मैं खाली रहती हूँ, कुछ नहीं किया था, माल था तो माल बना रही थी, तो फिर ज़्यादा कुछ खास नहीं था उस दिन। फिर रात को वही नौ साढ़े नौ बजे बिस्तर में घुस गई थी, फिर सो गई थी। उसके बाद ग्यारह बजे तक सो गई थी। लास्ट टाइम मेरा ग्यारह बजे होता है तो मैं सो जाती हूँ ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे। तो उसके बाद मैं सो गई थी, बस इतना ही ब्लॉगिंग की थी मैंने उस दिन। फिर मैंने ज़्यादा कुछ खास नहीं किया था इस वजह से, तो और कुछ नहीं था, इसीलिए मैंने थोड़ा अभी मतलब थोड़ा रीमैक्स था वो ब्लॉग, कभी एक अगले दिन मतलब दो तीन दिन का मिक्स है वो, तो सो प्लीज़ माइंड मत करना। और अगर आप सभी को आज का मेरे ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सॉरी सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए ठीक है, बाय, राधे राधे, जय गुरु जी।